हम मोडी जी की इस भाशन का पोस्माटम करते हैं उनके भाशन का उन्होंने जो भाशन दिया उस बारे में आपको जो जूट उन्होंने बोला उसकी सच्चाई को आपके साम में रख कर ताके मोडी जी को भी मालूम हो जाए कि मोडी जी आप लंबी-लंबी फेकते हैं हम आपको सच्चाई बया बता देते हैं और सच्चाई ये है मेरे भाई कि भारत में भारत में मुस्लिम हमारी माउर बहनों का जो fertility rate है वो 2.36 है कम हुआ है माने जो बच्चे पैदा कर रहे मुसल्मान वो कम हुआ है हमारे हिंदू भाई बैन का उससे कम है जरूर मगर हमारा कम हुआ है मगर मोडी जी क्या बोलते हैं बच्चे बहुत पैदा कर रहे हैं अच्छा मोडी जी आपके कितने भाई बैने हैं जे अमिच्चा के कितनी बैने हैं जे रवी शंकर प्रसाद के कितने भाई बैन साथ मगर इन सब को नजर आता हैं मुसल्मान बच्चे बहुत पैदा कर रहा हैं यह गौर्मेंट का डेटा बता रहे हैं टू पॉइंट्री सिक्स अब आप इस पे आ जाईए दूसरा उन्होंने कह के यहां पर गुस बेटी हैं पंदरा जुलाई 2014 को गौर्मेंट ने पार्लिमेंट में इस तरह का कोई जाब नहीं दिया कोई एस्टिमेट नहीं है का पचीस नॉब्र 2014 को गौर्मेंट ने कहा कोई डेटा नहीं है नमबर नहीं है 6 डिसम्बर 2016 को गवर्मेंट ने का कोई confirm data नहीं है बंगला देश से जो लोग आ रहे है 22 डिसम्बर 2015 को लोग सबा में गवर्मेंट ने का हमारे पास कुछ record नहीं है 21 मार्च 2017 को मोडी सरकार ने का कि data available नहीं है 11 अपरल 2017 को गौर्मेंट ने कहा कि डेटा नहीं है कि बंगला देश से कि इत्यारे 1 अगस 2017 को गौर्मेंट ने वही जवाब दिया 20 मार्च 2018 को वही जवाब दिया 2 जुलाई 2019 को वही जवाब दिया 3 मार्च 2020 को मोडी सरकार ने वही जवाब दिया कि हमारे पास डेटा नहीं है नंबर नहीं है तो मोडी जी आप किस बुनियाद पर गुस्पैटी कही दिया हमको बताओ मोडी जी का जवाब सुनू आप अब हम उनको जवाब दे रहे हैं अगर हमारे दक्षिन भारत के जो परदेश हैं दक्षिन भारत के जो परदेश हैं वहाँ पर बच्चे भी कम पैदा हो रहे हैं और सबसे ज्यादा भारत सरकार को पैसा पूरे भारत से मिलता है तो से और दक्षिन भारत से मिलता है मोडी जी आप देश को तोड़ने का काम कर रहे हैं अगर दक्षिन भारत के लोग बोलना शुरू कर दे कि हमारे पास पार्लिमेंट की सीट कम है हम बच्चे भी कम पैदा कर रहे हैं पैसे भी ज्यादा दे रहे तो तुम क्या जवाब दोगे भारत के बदान मंद्री बताओ हमको बताओ क्या जवाब दोगे आप मेरे अजीज दोस्तों और बुजरू को ये नरेंदर मोडी भारत को कमजोर करने का काम कर रहे हैं और अगर और भी आपको डेटा चाहिए अच्छा ये बोलते हैं एक और बात जो मैं आपको बता रहे ह मसल्मानों का गरीबी में कितना हमारा तनासुभ है कितने गरीब है मुसल्मान इसके बारे में आपको माजबता के जाएंगे जो मुसल्मान गाउं में रहता है जो मुसल्मान मोडी जी सुनो अगर कान में सुनने की ताखत है तो सुनो देश के पतान मंत्री ए भाई रुक जाईए ना मुसल्मान जो गाउं में रहता है जो वो अपने पैसे खरचता है खाने पीने के लिए सबसे कम ख़रशने वाला अगर कोई है तो मुसल्मान सबसे ज्यादा सीख है जो महाना उसके खरचा दो हजार एक सो चे रुपी है हमारे का एक हजार एक सो सतर रुपी है और मुसल्मान सिर्श ग्यारा सो तेंटीस रुपे खरचता है ये मोडी की सरकार का डेटा है कितना जूट बोलोगे मोडी जी तुम कितना जूट बोलोगे मगर मोडी जी को किन मुसल्मानों से महबबत है मालूम आपको कौन से मुसल्मान से महबबत है मोडी जी को दुबाई जाएंगे साओधी अरफ जाएंगे दुबाई और साओधी अरफ जाएंगे तो उसको बोलेंगे या हबीबी या हबीबी ऐसा मिलेंगे जैसा कि एक भाई से मिल रहे और हम को ऐसा देखते हैं हम गुस्पेटी है मोडी जी उसका नाम अगर मुहम्मद बिन जायद है तो अख इसका नाम अखतर अलीमान है दुबाई के मुसल्मान से महबब, साओधी के मुसल्मान से महबब और सीमान चल के बेटी अखतर अलीमान से नफरत क्यों मोडी जी बताओ